शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। पोले के पाड़वे में सिल्लेवाड़ा वासी बुधवार को शाम चार बजे पोले को अपने कामों में व्यस्त थे। इस दरमियान वार्ड क्रमांक चार में सिल्लेवाड़ा निवासी आरोपी सिद्धनाथ यादव उम्र 24 और अमरनाथ यादव उम्र 22, इन दोनों भाइयों ने मिलकर लाली हसन खान उम्र 32 को लोहे के पाइप से सिर पर प्रहार कर जान से मार दिया।
इस घटना में लाली का भाई जाहिद हसन खान उम्र 20 बीस जख्मी हुआ। कामठी के आशा हॉस्पिटल में जाहिद पर उपचार चल रहा है। दोनों आरोपियों को स्थानिक अपराध शाखा के वीरेंद्र नरड़ और खापरखेड़ा पुलिस स्टेशन के नुमान शेख और नीतीश पिपरोदे ने सिल्लेवाड़ा के अंकित यादव के घर से पकड़ लिया। अंकित यादव के घर से पुलिस ने लोहे का पाइप जब्त कर लिया। मिली जानकारी अनुसार आरोपी सिद्धनाथ यादव घटना के पूर्व मजदूरी का पैसा लेकर अपने घर जा रहा था। तब मृतक लाली ने सिद्धनाथ के पास मजदूरी के रखे सोलह सौ रूपए छीन लिए और गाली गलौज कर उसे चाटा मारा। वहां से लाली निकल गया। सिद्धनाथ एक दोस्त के साथ वापस लाली के पास गया और अपने पैसे मांगे। तब फिर से लाली ने उसे मारा। आहत होकर सिद्धनाथ घर गया। उसके बाद पुलिस कंप्लेंट देने सिद्धेश्वर घर से बाहर निकला तो वहां लाली और जाहिद दोनों पहुंचे। दोनों ने मिलकर सिद्धेश्वर को पीटना शुरू किया। तब सिद्धेश्वर का भाई अमरनाथ भी वहां गया। इससे मारपीट में सिद्धेश्वर ने लोहे के पाइप से लाली के सिर पर कई बार, जाहिद भी गंभीर जख्मी हो गया। लाली जमीन पर गिर जाने के बाद सिद्धेश्वर और अमरनाथ दोनों वहां से भाग गए। लाली के दोस्तों ने लाली और जाहिद को उठाकर कामठी आशा नर्सिंग होम ले गए। वहां डॉक्टर ने लाली को मृत घोषित किया। लाली और सिद्धेश्वर दोनों दोस्त हैं और साथ में कभी कभार गांजा भी पीते थे। कुछ लोगों का कहना है कि जुआ खेलने के बाद दोनों में पैसे को लेकर विवाद हुआ। इसके चलते लाली अपने भाई के साथ सिद्धेश्वर के घर गया और उससे मारपीट की। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। घटनास्थल पर खापरखेड़ा पुलिस के अलावा स्थानिक अपराध शाखा nagpur ग्रामीण की टीम भी मौजूद है। ग्रामीण पुलिस अधीक्षक राकेश ओला और फॉरेंसिक टीम भी घटनास्थल पर पहुंचे। INBCN के लिए सिल्लेवाड़ा से अरुण महाजन की रिपोर्ट।